जय श्री कृष्णा भक्तों, हमारे B.S Sharma Bhardwaj चैनल में आप सभी भक्तों का स्वागत है। भक्तों, आज की कथा में हम पुत्रेष्ठी कथा हरिवंश पुराण के 26वें दिन की कथा का वर्णन कर रहे हैं। आप सभी ध्यान लगा करके इस कथा का श्रवण करें। वृंदावन बिहारी लाल की जय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपेत्थेऽम्बुफलचार्वक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारिकं नमामि विघ्नेश्वर पादपङ्कजम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं स्वांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगविद्यानगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरणं सर्वलोकैकनाथं। सर्वप्रथम भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों प्रणाम करके श्री व्यास जी महाराज, सरस्वती देवी एवं सदगुरुदेव के चरणों का ध्यान करते हुए अपने माता पिता सभी पूज्यजनों का आशीर्वाद लेते हुए भगवान श्री बांके बिहारी मुरली मनोहर लाल से प्रार्थना करते हैं कि हे गोविंद, हमको सद्बुद्धि देना, धर्म का रास्ता दिखाना, अपनी भक्ति और कृपा दृष्टि हमेशा बनाए रखना। वृंदावन बिहारी लाल की जय। श्री सूजी महाराज कहते हैं कि ऋषियों, भगवान श्री कृष्ण अपनी बाल लीलाएं कर रहे थे। भगवान श्री कृष्ण की बाल लीलाओं में श्री राधा रानी की महिमा का भी वर्णन है। राधा रानी वृषभानु गोप के यहाँ पर उत्पन्न हुई। गर्गाचार्य जी ने नंद बाबा को बताया था कि तुम्हारा कृष्ण जो है, तुम्हारा लाला परम ब्रह्म का अवतार है। प्रत्येक अवतार में अनेकों तरह के रूप धारण करता है। तुम्हारे लाला का सबसे परम ब्रह्म स्वरूप है, जो श्री कृष्ण नाम से गोलोक धाम में भी रहता है, उनकी परम प्रेयसी आराध्या श्री राधा जी हैं, जो ब्रज मंडल में प्रकट हो चुकी हैं। वृषभानु गोप के यहाँ पर कीर्ति जी के द्वारा उनका अवतार हुआ है। नंद बाबा जो है गाय चराने जाते थे। पद्म पुराण के अंदर कथा आती है कि नंद बाबा एक दिन श्री कृष्ण जी को लेकर के गोदी में लेकर के गाय चराने चले गए, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण से नंद बाबा बहुत प्यार करते थे, हर समय पर अपने गले से लगा के रखते थे। श्री कृष्ण भगवान भी जिद करने लगे कि बाबा आज तो मैं आपके साथ चलूंगा। नंद बाबा गाय चराने ले जाते हैं, अचानक अचानक से भयंकर आंधी और भयंकर बारिश होने लगी। नंद बाबा घबरा गए कि कन्हैया को कहां पर रखूं। उसी समय एक दिव्य तेज प्रकट हुआ। उस दिव्य तेज के अंदर राधा जी प्रकट हुई। राधा जी को देख करके नंद बाबा समझ गए, ये तो भगवान श्री कृष्ण की प्रेम प्रेयसी श्री राधा हैं। नंद बाबा ने प्रणाम किया और कहा, देवी ये तुम्हारे प्रियतम हैं, इनको तुम समारो। ये गुप्त कथा है भक्तों, ये पद्म पुराण के अंदर आती है। राधा जी श्री कृष्ण को लेकर के भंडारी वन में प्रवेश कर गई, जो माठ गांव में जमुना जी के किनारे भंडारी वन है, वहां पर प्रवेश कर गई। जैसे ही प्रवेश करा भंडारी वन में, श्री कृष्ण भगवान राधा जी की गोदी से अदृश्य हो गई। राधा जी चारों तरफ देखने लगी कि लाला कहाँ गए, तो सामने से युवा सरकार के रूप में, युगल सरकार के रूप में श्री कृष्ण जी आ रहे हैं, सोलह वर्ष की अवस्था बना करके। राधा रानी ने श्री कृष्ण को प्रणाम किया। उसी समय ब्रह्मदेव आ गए और ब्रह्मा जी ने राधा कृष्ण का विवाह संसार की दृष्टि से अदृश्य था, परंतु देवताओं की दृष्टि में दृश्यता भंडारी वन के अंदर हुआ। आज भी भौरे भंडारी वन में जब विवाह स्थल है भ्रमण करते हैं। राधा कृष्ण का विवाह हुआ, उसके बाद में ब्रह्मा जी वहां से अंतर्ध्यान हो जाते हैं। भगवान ने अपना युगल रूप त्याग दिया, बाल रूप धारण कर लिया। राधा जी उन्हें लेकर के यशोदा मैया के पास जाती हैं। यशोदा मैया राधा जी को देख करके कहती है कि बेटी आप कौन हो? राधा जी कहती है, मैया, ये बाबा ने दिया है, लाला बारिश में भीग रहा था, लाला को लेके आई हूँ। यशोदा मैया उनसे कहने चाहती हैं कि आपको कपड़े बदल के देती हूँ, दूसरे कपड़े धारण कर लो, तुम्हारे वस्त्र भीग गए। इतनी देर में राधा रानी अदृश्य हो जाती है। राधा जी श्री कृष्ण से अति प्रेम करती थी। राधा जी के बराबर श्री कृष्ण से कोई भी प्रेम नहीं करता था, या माता यशोदा करती थी, माँ या फिर राधा रानी करती थी। राधा रानी पूरे दिन भर श्री कृष्ण का ध्यान करते हुए फूले की माला बनाती रहती, श्याम सुंदर के लिए माला तैयार करती। अब ब्रज की गोपियां जो हैं, सभी में बात फैल गई कि राधा श्री कृष्ण से बहुत प्रेम करती है। अब सब तरह के लोग होते हैं, पहले समय पे भी होते थे। कुछ जो गोपियां प्रसन्न होती थी, कुछ उलाना देती थी, देखो वृषभान तुम्हारी बेटी जो है नंदगाम के कृष्ण से प्रेम करने लग गई है, इसे शर्म भी नहीं आती। कोई कुछ कहता, उलाना देता, राधा रानी रो लेती थी, पर किसी को जवाब नहीं देती थी। ये देख करके एक दिन वृंदावन की स्वामिनी श्री वृंदा देवी से रानी गया, उन्होंने श्री कृष्ण से जाकर के निवेदन किया कि हे प्रभु, राधा जी का दुख मुझसे देखा नहीं जाता, राधा जी को लाना देती हैं, आप कृपा करके राधा के महत्व का संसार के सामने प्रकट करें। भगवान श्री कृष्ण ने एक दिन बाल लीला करी। बाल लीला करते हुए एक दिन अपने आंगन में खेल रहे थे। आंगन में खेलते खेलते कृष्ण बेहोश होकर के गिर जाते हैं। नंद बाबा व्याकुल हो गए। सभी ब्रजमंडल को बुलाया गया, बड़े से बड़े वैद्यों को बुलाया गया, परंतु कृष्ण जी की मूर्छा दूरी नहीं हो रही, नीले पड़ते जा रहे हैं, एकदम विष का सा प्रभाव हो रहा है। बड़े से बड़े वैद्य सभी थक गए। वृषभान जी भी आए, कीर्ति जी भी आए, पूरा ब्रजमंडल इकट्ठा हो रहा है। सभी कह रहे हैं कि अब क्या होगा, पूरे ब्रज में हाहाकार मचा हुआ है। उसी समय भगवान की लीला से स्वयं धन्वंतरी भगवान वहां पर प्रकट हुए। धन्वंतरी महाराज आते हैं और आकर के कहते हैं कि क्या बात है, मैं बड़े से बड़ी बीमारी को दूर कर सकता हूं। सभी उन्हें ब्रजवासी लेकर के नंद बाबा के पास आए, कहा कि महाराज आपको जो चाहिए सो दे देंगे, पर हमारे लाला को ठीक कर दो। धन्वंतरी भगवान ब्राह्मण के रूप में थे, वो कहने लगे तुम्हारा लाला जब ही ठीक हो सकता है, कोई ऐसी पतिव्रता स्त्री हो जो सौ छेद की छलनी में और बालों के तात पर चढ़कर के जमुना जी के उस किनारे जाए और उधर से पानी भर के लावे, एक बूंद भी पानी गिरे नहीं, उससे अगर लाला को स्नान कराया जाए तो निश्चित रूप से आपका लाला ठीक हो जाएगा। अब ऐसा चमत्कार, ऐसी परीक्षा कौन दे सकता है? बड़ी से बड़ी पतिव्रता भी ये परीक्षा नहीं दे सकती। उस वैद्य ने भगवान श्री कृष्ण की जटाएँ काट काट के उसमें एक एक जटा में जोड़ करके जो है एक धागा तैयार, एक धागे का सिरा जो है जमुना जी के इस किनारे बाँध दिया, एक सिरा उस किनारे बाँध दिया। बालों की तांत का, एक तांत का कितना कच्चा धागा होता है, तांत का धागा बना के तैयार करके बाँध दिया। और एक छलनी तैयार करी, मटकी तैयार करी, जिसमें सौ छेद करे और कहा कि इसके ऊपर चल कर के जो जाए सती ऐसी हो, इस तांत के ऊपर, कच्चे बाल के धागे के ऊपर, और उस किनारे से पानी भर के लाए, अगर वो स्नान कराए तो कन्हैया ठीक है जाएगा। जिन पतिव्रताओं को बड़ा घमंड था, सतियों को बड़े सतीत्व का घमंड था, वो चली। एक बड़ी बुज़ुर्ग गोपी जो है, जो राधा रानी की सबसे ज़्यादा निंदा करती थी, वो गोपी बड़े अहंकार से छलनी लेके चली। जैसे ही धागे पे पैर रखा, जमुना जी में गिर पड़ी, बचाओ बचाओ चिल्लाने लगी। उसका सारा सतीत्व का तब भी फैल हो गया। बड़ी से बड़ी पतिव्रताएँ आगे बढ़ना चाहती पर धागे पर पैर रखते टूट जाता था, क्योंकि एक बाल का धागा, बालों में बाल जोड़ जोड़ के एक एक बाल से धागा बनाया हुआ था। सभी व्याकुल हो गए, तो ये तो कोई कर ही नहीं सकता, ये चमत्कार तो देवता भी नहीं कर सकते, ये कैसे हो सकता है? वृषभान जी, नंद जी, सभी ग्वालवाल, नंद सुनंद, सभी गोप कहने लगे कि हे वैदराज जी, आप ही ऐसी कौन सती का बताओ कि ऐसी सती संसार में दिखाई नहीं देती। तो वैद्य जी कहते आपके ब्रिज के अंदर ही ऐसी सती है जो ये कार्य कर सकती है। सभी कहने लगे ऐसी सती कौन है? तो उन्होंने एक कपड़ा ढका और कपड़ा ढक के थोड़ा मंत्र बुदबुदाने लगे और कपड़ा हटाया तो उसके अंदर लिखा था रा और आगे दिखा हुआ था धा। सभी से कहा आपके ब्रिज में राधा नाम की कोई सती है। जो गोपियाँ राधा जी की निंदा करती थी वो भी अचंभित हो गई। इधर राधा जी को कोई होश नहीं था। राधा जी अपने प्राणनाथ श्री कृष्ण के याद में फूलों की माला गूंद रही थी।
सभी ग्वाल बाल दौड़ पड़े, जाकर के राधा रानी से कहा कि आपको वहां पर जाकर के पानी भर के कृष्ण जी को स्नान कराना है। कृष्ण जी बेहोश हो गए, नंद का लाला बेहोश हो गया है। राधा जी ने जैसे ही सुना, राधा जी दौड़ी चली आई। राधा जी के नेत्र नीचे की तरफ झुके हुए हैं। राधा जी को कोई अहंकार भी नहीं है, केवल कृष्ण के प्रेम में खोई रहती हैं। राधा जी आई, वैदराज जी ने कहा, देवी आप ये लो और इस छलनी से तात के ऊपर चढ़ के जाना है और जाकर के आप जल भर के लाओ। राधा जी उस सौ छेद की छलनी को लेकर के, मटकी को लेकर चल देती हैं। सभी ग्वाल बाल पीछे से चल दिए, गोपियां चल दी कि देखते हैं ऐसा कैसे होता है। जिनको अहंकार था वो कहने लगी, हम जैसी पतिव्रता सतीत्व तो कर नहीं सकी, ये क्या करेगी। राधा जी ने सबसे पहले उस धागे को नमस्कार करा, हे नारायण, हे मेरे प्राणनाथ, आपके सिर का धागा है, इस पर पैर रखने से पहले मैं आपसे क्षमा मांगती हूँ, आपको प्रणाम करती हूँ। आपके धागे पर पैर के बाल, सिर के बालों पर पैर रख के चाहे मैं नरक में चली जाऊं, पर आप ठीक होने चाहिए, आप ठीक रहें, ये हमारी भावना है। ये कह के जैसे कदम रख के चली, धागा आराम से वैसे बना रहा। राधा जी गई, जाकर के पानी भर के लाई, एक बूंद भी पानी उसमें से निकला नहीं और इस किनारे आ गई। अब तो राधा जी की जय जयकार होने लगी। देवता आकाश से फूलों की वर्षा कर रहे हैं, सभी गोपियां आश्चर्यचकित हो रही हैं कि यह कैसा चमत्कार। वैदराज जी को जल दिया। वैदराज जी ने कहा, देवी आप ही अपने हाथों से जल लेकर के नंदलाल का अभिषेक करो। राधा जी ने जैसे अभिषेक किया, नंदलाल कन्हैया जगे, बैठ करके खड़े हो गए, राधा राधा कहने लगे। राधा जी अपने भवनों की तरफ चल दी। बड़ी बुजुर्ग गोपियां जिनको अहंकार था वो भी राधा रानी के चरणों की रज लेने के लिए दौड़ पड़ी। सभी ब्रजमंडल राधा रानी के चरणों की रज लेकर के अपने मस्तक पर लगाने लगा। वैदराज भी उस रज में लोटपोट हो गए कि देवी मेरा जीवन धन्य हो गया। पूरे ब्रज में राधा जी का महत्व छा गया। सब हर समय राधे राधे के लगे। अब तो गोपियां उन्हें घेर करके खड़ी रहती, राधा रानी की सेवा करती रहती। राधा रानी की महिमा अनंत है। राधा तभी तो भगवान कहे, रा के कहे राज मिले, धा के कहे सुरधाम, सूरदास राधा कहे तो पीछो ना छोड़े श्याम। राधा नाम की महिमा अनंत है।
राधा जी की कहते हैं कि जिस समय भगवान श्री कृष्ण ब्रज को छोड़ करके मथुरा गए थे तो राधा जी कृष्ण के साथ में निकुंजन में प्रवेश कर गई थी। राधा जी ने अपनी छाया की राधा जो है वह वृषभानु जी के पास छोड़ी थी, जिनका विवाह भी हुआ। राधा जी तो स्वयं लता पतान में, आज भी ब्रज की लता पताओं में राधा जी हैं। और जो कृष्ण जी थे उनका भी कृष्ण स्वरूप ब्रज की लता पताओं में प्रवेश कर गया। तभी कहते ना, ब्रज गोपाल ब्रज ही रहे, रहे गोपियन के पास, दुष्टन के कछुकार ने बने द्वारका नाथ। भगवान ने ब्रज के बाहर निकलते विष्णु रूप दान कर लिया, सुदर्शन चक्र दान करा। जब तक ब्रज में रहे भगवान ने अस्त्र ज्ञान नहीं करा। ब्रज के अंदर तो भगवान ने बांसुरी बजाई है। आप देखना ब्रज के अंदर जितने भी राक्षसों का संहार किया है बिना अस्त्र शस्त्र के किया है। किसी भी राक्षस पर अस्त्र शस्त्र नहीं चलाया। भगवान जानते थे, भगवान ने संसार को उपदेश दिया कि ब्रज भूमि पवित्र भूमि है, यहां पर मैं अस्त्र धारण नहीं करूंगा, अस्त्र शस्त्र निषेध है। ये प्रेम की भूमि है, ये मुक्ति की भूमि है। वृंदावन में ब्रज के अंदर प्रेम ही प्रेम है, नियम नहीं, केवल भाव है। भाव से ही यहां पर परमात्मा प्रकट हो जाते हैं, भाव से ही परमात्मा की पूजा होती है। ये ब्रज भाव है। ये ब्रज भाव बड़े भाग्यों से आता है। राधा जी कृष्ण जी से कहती हैं, कृष्ण कान्हा, एक बार आप राधा बन के देखो, आपको पता चल जाएगा कि राधा बनना कितना कठिन है। कृष्ण बनना कठिन नहीं है, कृष्ण बनना आसान है, परंतु राधा बनना कठिन है। कृष्ण जी ने राधा जी का रूप धारण किया, राधा जी ने कृष्ण जी का रूप धारण किया। कहते हैं, कोटिन काम गुलाम भये जब कान्हा भुनावली बन आई। कृष्ण जी का रूप कितना सुंदर है, परंतु जब राधा जी ने कृष्ण जी का रूप लिया, करोड़ों कामदेव भी लज्जित हो गए। भगवान श्री कृष्ण से करोड़ गुना सुंदर रूप छवि दान कर ली जब राधा रानी ने कृष्ण का रूप धारण किया। ऐसी है श्री राधे। श्री राधे केवल आप राधा राधा शब्द पुकारो तो सही। बड़े बड़े भक्तों ने जिनको कृष्ण की कृपा प्राप्त नहीं हो रही थी, रसकान हुए, ताज बेगम हुई, सभी ने श्री राधा नाम पर का करके कृष्ण जी को प्राप्त किया है। आप हजार बार कृष्ण नाम उच्चारण करते हो, एक बार राधा नाम उच्चारण कर लो, देखना सारे पाप ताप संताप सब कुछ मिट जाएगा। ऐसी राधा नाम की महिमा है।
भगवान शिव जी ने स्वयं जब गोपी का रूप धारण करा, तब राधा जी के कृपा कटाक्ष का गान किया था। जिस कृपा कटाक्ष को अगर कोई भी भक्तजन गाता है, कहते हैं किसी को संतान नहीं हो रही हो, पुत्र प्राप्ति की इच्छा हो, राधा कुंड के जल में स्नान करते हुए कृपा कटाक्ष गा लेता है, जल के अंदर खड़े होके राधा रानी की कृपा हो जाती है, मनोकामना पूरी हो जाती है। अगर राधा कुंड के जल में खड़े होकर के एक से आठ बार एक दिन में कर लेता है तो किसी किसी भक्त को अगर भाव से कहता है तो एक दिन के अंदर ही राधा जी के दर्शन हो जाते हैं। उस कृपा कटाक्ष का पहला श्लोक है, मुनिंद वृंद बिंद ते ते लोक शोक हारिणी, प्रसन्न वक्र पंकज निकुंजु विलासिनी, ब्रजेन भानु नंदिनी ब्रजेन सून संगते, कदा करिष्ये माम कृपा कटाक्ष वाजिनम। मुनिंद वृंद वृंदते ते लोक शोकानी, मुनिंद बड़े बड़े ऋषि मुनि योगी जिनका ध्यान करते हैं, भगवान श्री कृष्ण जिनके चरणों की वंदना करते हैं, त्रिलोक शोकानी तीनों लोकों के संताप को दूर करने वाली है, जिनके छवि देखते ही, चेहरे को देखते ही श्री कृष्ण भी प्रसन्न हो जाते हैं, प्रफुल्लित हो जाते हैं। वो राधा रानी मेरी आराध्या है, मैं उनकी शरण में हूं, उन्हीं राधा जी की शरण में हूं। हे राधे रानी, मुझ पे कृपा करो, अपने निकुंजन में मुझे वास दो। कदा करिष्य माम कृपा कटाक्ष वाजिनम, मुझे संसार की कोई भी वस्तु नहीं चाहिए, मुझे केवल आपकी कृपा चाहिए। ये भाव अगर भक्त के अंदर आ जाता है तो भक्तों राधा रानी की कृपा जरूर प्राप्त होती है। राधा रानी का ये चित्र सुनने से राधा जी के अठारह चित्र हैं। पद्म पुराण में, ब्रह्म पुराण में विस्तार से राधा जी का चित्र कहा गया है, जो आपको महीने बीत जाएंगे तब जाकर के राधा रानी का चित्र सुनने को पूरा मिलेगा। राधा रानी के चरित्र अनंत हैं। कहते हैं राधा रानी की इस एक कथा को सुनने से ही पूरन कथा का फल प्राप्त हो जाता है, पूरे मासिक पारायण का फल प्राप्त हो जाता है। इसलिए राधा जी का चित्र जरूर सुनना चाहिए। सुखदेव जी महाराज ने भागवत में राधा जी का नाम नहीं लिया, क्योंकि राधा जी का नाम लेते थे, राधा नाम सुन लेते या राधा नाम लेते तो छह महीने के लिए उनकी समाधि लग जाती थी और राजा परीक्षित का सात दिन में उद्धार करना था। ऐसा राधा जी का प्रेम था, छह महीने समाधि। इसलिए प्रेम से बोलो जय श्री राधे, राधे राधे जरूर जपा करो। कृष्ण जी की पूजा में राधे राधे जरूर जपा करो। भक्तों, आज की कथा कहीं पर विश्राम करते हैं, आगे कथा का कल के अध्याय वर्णन करेंगे। आप सभी को जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।